सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
जय माता दी बंधु, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस बहुत ही खास वीडियो में, जो कि सिर्फ आपके लिए बनाया गया है, यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए। बंधुओं, पूर्व में भी हमने आपकी राशि वालों के लिए यानी कि मिथुन राशि वालों के लिए बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और जो भी भविष्यवाणियां की हैं, जो भी बातें की हैं, वो शत प्रतिशत सही साबित हुई हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा आप लोगों के कमेंट्स हमें बताते हैं, जिनमें आप लोगों ने कहा है कि गुरुजी आपकी बातें सौ प्रतिशत सही हैं। बंधुओं, कई बार आप लोग हमारे वीडियो में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताते हैं आपकी अनेक परेशानियों के बारे में। मिथुन राशि वालों के जीवन में बहुत सारी तरह की अलग-अलग परेशानियां हैं। बंधुओं, उन कमेंट का रिप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि हजारों की संख्या में रोज़ हमारे पास कमेंट्स आते हैं, इसलिए उन कमेंट्स को ध्यान में रखते हुए हमने हमारा आज का ये वीडियो बनाया है। आपकी सारी कमेंट्स के उपाय हमने हमारे इस वीडियो में बनाए बताए हैं, चाहे वो प्रॉब्लम्स किसी महिला की हो, किसी स्त्री की हो, स्टूडेंट्स की हो, व्यापारी की हो, बिजनेसमैन की हो, स्वास्थ्य के लिए हो, प्रेम संबंधों के लिए हो, किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम हो, उन सबको हमने हमारे इस वीडियो में कवर किया है। ये वीडियो बहुत ही मेहनत के साथ बनाया गया है। ज्योतिष शास्त्र के बड़े-बड़े ग्रंथों से हमने सजेशन वहाँ से लिया है, वहाँ से सुझाव लिए हैं और जो सरल से सरल उपाय आप लोगों की ज़िंदगी के लिए हो सकते हैं वो हमने किए हैं। इन उपायों से हजारों लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है, इसलिए आप ये वीडियो बहुत ही ध्यान से देखें और पूर्ण लगन, सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ इन उपायों को करें तो आपके जीवन में जो भी परेशानियां हैं वो सारी दूर हो जाएंगी। बंधुओं, बहुत मेहनत से वीडियो बनाया गया है, इसलिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें, जिससे कि मिथुन राशि के और दूसरे लोगों के साथ जिन जो प्रॉब्लम्स हैं वो सारी उनकी दूर हो सकें। अगर आप मिथुन राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं और अगर आपके जीवन में जी भी जो भी प्रॉब्लम्स है, समस्याएं हैं, उन्हें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। हमारे अगले वीडियो में हम उनका समाधान ज़रूर देंगे। बंधुओं, ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता बल्कि कर्म पथ बताता है और सही कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है, इसमें किसी भी तरह का कोई संदेह नहीं है। ज्योतिष विद्या और आपका राशिफल आपको सही समय पर सही कार्य करने के बारे में ज्ञान देते हैं ताकि आप सर्वाधिक लाभ उठा सकें। जिन वस्तुओं और घटनाओं की ईश्वर अनुमति नहीं देता है उनको ना तो आप बदल सकते हैं और ना ही कोई और। बंधुओं, आपको इस पूरे साल काली वस्तुओं का दान करना है। काले उड़द, काले कपड़े, काली कंबल, काले तिल, तिल का तेल, सरसों का तेल, इन सभी वस्तुओं का दान या इनमें से कुछ वस्तुओं का दान आप कर सकते हैं। ध्यान रखें, पूरे साल भर आपको इन काली वस्तुओं का दान करना है। शनिवार के दिन शनि मंदिर जाकर, जो कि सबसे सामान्य उपाय है, ये आपको पूरे साल भर जरूर करना है। शनिवार को शनि मंदिर जाकर शनि भगवान के ऊपर तिली के तेल में काले तिल डालकर अभिषेक अवश्य करना है। वहां पर अगर हो सके तो आप शनि भगवान के मंदिर में तेल का दीपक भी जलाएं और सरसों का या फिर तिल का वो तेल होना चाहिए। तो शनिवार को आपको शनि मंदिर में जाना है, काले तिल डालकर उनका अभिषेक करना है और दीपक जलाना है और यह आपको पूरा साल भर हर शनिवार को करना है। शनि के दोष को मंगल दूर करते हैं और आपके लग्न के स्वामी बुध हैं, जिनके आराध्य देव गणपति जी हैं और उसके लिए विशेष रूप से मूंगा गणेश लॉकेट आपको कहीं भी मार्केट से मिल जाएगा या फिर आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं। ये मूंगा गणेश लॉकेट मिथुन राशि वालों के लिए बहुत ही अचूक सिद्ध हो सकता है, इसलिए इस मूंगा गणेश लॉकेट को आपको अपने गले में अवश्य धारण करना चाहिए। ये मूंगा गणेश लॉकेट प्रमाणित होना चाहिए, प्राण प्रतिष्ठित होना चाहिए, अभिमंत्रित होना चाहिए और सिद्ध होना चाहिए, तभी ये काम करता है। मिथुन राशि वाले शनि के प्रकोप से अगर आप बचना चाहते हैं तो आपको ये ज़रूर करना चाहिए। शनि की ढैया भी आपको लगी है और अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में सकारात्मक परिणाम आए तो आपको इस लॉकेट को अपने गले में ज़रूर धारण करना चाहिए। ये लॉकेट आपके लिए अमूलचूक परिवर्तन लेकर आएगा और आपके भविष्य में जो भी इस समय आप संघर्ष कर रहे हैं उस संघर्ष को वो खत्म कर देगा और आपके लिए बेहतर स्थितियां पैदा करेगा। ये बहुत ही आजमाया हुआ है, इसलिए आपको अवश्य आपके गले में धारण करना चाहिए। बुध ग्रह के देवता गणपति जी हैं, इसलिए गणेश की पूजा आराधना आपको जरूर करना चाहिए। बुधवार के दिन गणेश जी को हरी दूर्वा अवश्य चढ़ाना चाहिए और ओम गंग गणपतये नमो नमः का जाप अवश्य करना चाहिए। ये उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। गणपति जी की पूजा आराधना, शनिदेव की पूजा आराधना और मूंगा गणेश लॉकेट का अपने गले में ज़रूर डालना चाहिए। काली वस्तुओं का दान आपको ज़रूर से ज़रूर करना है। अब हम आपको बताते हैं आपकी राशि के लिए कुछ भाग्य रत्न के बारे में।
मिथुन राशि का भाग्य रत्न पन्ना है। हरे रंग का यह रत्न दिखने में बहुत सुंदर होता है। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आप निसंकोच पन्ना रत्न पहन सकते हैं। पन्ना के अलावा इस राशि की लोगों की किस्मत अगेट स्टोन से भी चमक सकती है। अगेट स्टोन आपके जीवन की मुश्किलों को हल करने में मदद करता है। इसके अलावा ये दोनों रत्न मिथुन राशि के जातकों को आत्मनिर्भर, ईमानदार निर्णय लेने की क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। मिथुन राशि वालों को अक्सर निर्णय लेने में दिक्कत आती है और अगेट स्टोन आपकी इस कमी को पूरा कर सकता है। अगर आप किसी कारणवश पन्ना या अगेट स्टोन नहीं पहन सकते हैं तो इसकी जगह हीलिंग स्टोन से मनचाही सफलता, सुख और जीवन में सकारात्मकता पा सकते हैं। मिथुन राशि के अन्य महत्वपूर्ण भाग्य रत्नों में tiger eye, amethyst, citrine, rock crystal आदि शामिल हैं। टाइगर आई दूसरों की ईर्ष्या और षड्यंत्र आदि से बचाने में आपकी मदद करता है। इस रत्न की अंगूठी पहनना बहुत बेहतर होता है। एमेथिस्ट इस स्टोन के प्रभाव से जातक प्रभावशाली और उच्च वर्गीय लोगों से संपर्क बना पाने में सफल हो पाता है। इस रत्न को पहनने से आप में ऊर्जा, सकारात्मकता, खुशी और उत्साह आती है। बात करते हैं मिथुन राशि की महिलाओं के बारे में। मिथुन राशि की महिलाओं को पन्ना रत्न पहनना चाहिए। मिथुन राशि की महिलाओं को अक्सर मानसिक तनाव और बेचैनी रहती है। इस रत्न से आपकी ये समस्या दूर हो सकती है। इसके अलावा मिथुन राशि की महिलाएं मून स्टोन भी पहन सकती हैं। इसके आप में तनाव की कमी आएगी। इस राशि के पुरुषों को मून स्टोन, मोती, नीलम और सिट्रिन स्टोन पहनना चाहिए। इन रत्नों को धारण करने के बाद व्यक्ति अपने लक्ष्य को पाने की ओर आगे बढ़ पाता है। बीमारियां और तनाव से भी ये रत्न आपको दूर रखने में मदद करते हैं। शांति और सुकून पाने के इच्छुक मिथुन राशि के जातकों को ये रत्न धारण करने से लाभ होगा। हालांकि अगेट स्टोन भी आपके जीवन को संतुलन प्रदान करता है। जीवन में आने वाली समस्याओं और कठिनाइयों से लड़ने की ताकत मिलती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार केवल उच्च क्वालिटी और असली रत्न ही लाभ पहुंचाते हैं। मिथुन राशि के जातकों को यह रत्न किसी अच्छी और ऑथेंटिक जगह से ही खरीदना चाहिए। आपको श्री यंत्र सिद्ध किया हुआ अपने घर में जरूर रखना चाहिए। शनि यंत्र रखना चाहिए। श्री हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए और शनिवार के दिन तेल का दान जरूर करना चाहिए। आपको किसी धार्मिक स्थल की सीढ़ियां और वहां के रास्ते पर साफ सफाई का कार्य करना चाहिए। प्रत्येक बृहस्पतिवार और शनिवार को पीपल वृक्ष को जल चढ़ाकर उसकी पूजन करना चाहिए।
संभव हो तो आपको पीपल वृक्ष जरूर लगाना चाहिए। इसके अलावा आप विधारा मूल की जड़ को भी धारण कर सकते हैं, जो बुध के दोषों को दूर करने, अल्सर, अपच एवं रक्त संबंधी विकारों से बचने के लिए बहुत लाभकारी है। बंधुओं, आपको किसी भी धार्मिक स्थल की सफाई जरूर करना चाहिए। बृहस्पति शनिवार को पीपल वृक्ष को जल जल चढ़ाकर उसकी पूजा करना चाहिए। पीपल के वृक्ष लगाना चाहिए। दान पुण्य की के कार्य करना चाहिए। पूजा स्थल में बुध यंत्र की स्थापना जरूर करना चाहिए, जो आपकी राशि स्वामी बुध की मजबूती के लिए अनुकूल रहेगा और बुध संबंधित सुपरिणाम आपको प्राप्त होंगे। कन्याओं को भोजन जरूर कराएं, मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं, वाणी पर संयम रखकर कोई बयान दें, सूर्यास्त के पश्चात शनि चालीसा का पाठ करें, सहकर्मियों और भाइयों से संबंध बनाकर रखें, शत्रुओं से परेशान हैं तो माँ दुर्गा की उपासना करें, अविवाहित हैं तो मार्च तक अच्छी खबर आ सकती है, वादा खिलाफी ना करें, वही वादा करें जो पूरा कर सकते हो। सफाई कर्मचारियों को झाड़ू और सिक्का दान करें, उनसे विनम्र बने रहें, सतर्क रहें, पूंजी बचाकर रखें। 9 से 30 अगस्त और 18 अक्टूबर से 2 नवंबर तक कोई भी व्यावसायिक कार्य ना करें। तो बंधुओं, ये था बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मिथुन राशि के लिए। ये वीडियो बहुत ही मेहनत के साथ बनाया गया है, इसलिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ Facebook और व्हाट्सएप पर ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, जिससे दूसरे लोगों का भी भला हो सके। आपकी जो भी परेशानियां हों वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे अगले मिथुन राशि के वीडियो में हम उन्हें सॉल्व करने की ज़रूर से ज़रूर कोशिश करेंगे। मिथुन राशि के और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे इस चैनल Deshi Bhakti को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।